नमस्कार दोस्तों वैसे तो मेरा तबियत आज थोड़ा खराब है बट आप ही में से बहुत सारे फार्मर्स का ये कॉमेंट था कि सर आरायर चिक्स हम कहां से ले सकते हैं या फिर कहां से मिले की तो हमें लगा कि हमें इस पर एक वीडियो बनाना चाहिए और इसी के कारण हम आज ये वीडियो बना रहे हैं तो चलिए वीडियो को इस्टार्ट करते हैं जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आप सभी अलग-अलग स्टेट में रहते हैं या फिर अलग-अलग से तो हर टोई एक ही जगह से तो इससे ग responds कर सकता और वो भी एक government farm है तो यहाँ पर आपको 20 रुपए प्रतिपीस के दर से chicks आपको मिल जाएंगे तो आपके नजदिक में कहाँ पर government farm है जहाँ से आप यह chicks ले सकते हैं अगर आपको नहीं पता तो आप comment section में अपने address या फिर location हमें share कीजिए या फिर बताईए तो हम आपको बता देंगे कि आप अपने सहर में कहाँ से यह chicks collect कर सकते हैं फिलहाल हम जिस जगा की बात कर रहे हैं वो वीडियो में आपको दिख रही होगी और साथी में उसका address उसका location आपको यहाँ पर सो हो रहा है जबकि यह government farm है तो आप यहाँ पर call नहीं कर सकते हैं तो फिलहाल आप इस government farm में आकर जिने ढूनना है आपको वो हमारे गुरुजी हैं जिनसे हमने farming सीखा हुआ है और यह लगभग 10 सालों से इस farming business में जुड़े हुए हैं और यह government employee है तो इनका नाम है तनुच चक्रवर्ती ठीक है तो आपको बस जाना है और तनुच चक्रवर्ती दा को ढूनना है इस farm में ही रहते हैं वो तो आप उनसे मिलकर आपको स्रीप यह कहना है कि हमें अभी farm से गनेश भहिया ने भेजा है तो यह बहुत ही आसानी से आपको chicks दे देंगे जितने भी आपकी quantity में चाहिए ऐसा नहीं है कि आगर आप हमारे नाम नहीं लेते हैं तो आपको नहीं मिलेगा आपके सवालों के जबाब देंगे और साथी में आपको किसी भी तरह का help चाहिए तो यह सिरिफ हमारा नाम लेने से आपको यह provide गड़ा सकते हैं वो सारे help जबकि अगर आप नॉर्मली जाते हो तो आपको वो इतने समय नहीं देंगे और साथी में उनको कोई खास जरूत नहीं है आपको जबकि हमारे मित्र हैं तो हमारे नाम से ही आपका बहुत सारा काम हो जाएगा तो आपने डिस्पले पर location देखी दिया है तो आप यहाँ पर जा सकते हैं और जाकर इनसे मिल सकते हैं और मिलकर इनसे बाते किजिए और यहाँ से आप R.I.R.C.S. कलेक्ट कर सकते हैं 20 रुपे प्रतिपीस के दर से और हाँ इन भाई साब से जिनका नाम तोनुच चक्त बढ़ती है इनसे मिलकर हमें एक डिटेल वीडियो मुर्गी फार्मिंग के उपर आपके लिए बना कर लाएंगे क्योंकि इन्हें लगबग 10 साल का experience है और इन्हें medicine और treatment का बहुत जादा ही knowledge है यह पुड़ा फार्म जो की 10,000 मुर्गियों का है यह पुड़ा फार्म का treatment और medicine का department यही समालते हैं तो इनसे मिलकर हमें एक डिटेल वीडियो आपके लिए लाएंगे तब तक के लिए अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को like और चैनल को subscribe कीजिए और अगर आपके कुछ doubts हैं तो आप हमें comment कर सकते हैं thanks for watching